हेलो एवरीवन, मैं हूं सतीश कुमार और स्वागत है आपने फिर से यूट्यूब चैनल Aaj Ka Demo में। आज हम आपके लिए लेके आए हैं voltas कंपनी का, जो कि एक टाटा का प्रोडक्ट है, उसका Water dispenser, जो कि सबसे ज़्यादा सेल होने वाला एक Water dispenser है। तो कंपनी ने इस Water dispenser के अंदर आपको क्या-क्या नया दिया है, क्या आपको इसकी स्पेसिफिकेशंस मिलती हैं, एक एक करके हम हर एक चीज़ की बात करेंगे। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें और कमेंट्स में बताएं आपको वीडियोस कैसे लगते हैं। तो चलिए इसी के साथ वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये है देखिए यहाँ पे voltas का water dispenser. सामने की तरफ से देखिए तो ये पूरा पूरा इसका जो फ्रंट है वो प्लास्टिक का बना होता है, जिसके अंदर आप यहाँ पे आपको ग्लास वगैरह आप यहाँ पे आराम से रख सकते हो। तीन टाइप का इसके अंदर आप वाटर निकाल सकते हो, हॉट, नॉर्मल और कोल्ड। तीनों को आप अलग-अलग से यूज़ भी कर सकते हो। साइडों से बात करें तो ये पूरा मेटल बॉडी के साथ आता है, जो साइड में इसकी है वो मेटल बॉडी है। बैक साइड में इसके आपको यहाँ पे इवेपोरेटर मिल जाता है, जिसके थ्रू आपकी हीट एक्सचेंजर हम इसको कह सकते हैं, जहाँ से हीट वगैरह निकलती रहती है आपकी। दूसरी साइड भी इसके पूरा मेटल आ जाएगा। तो ये थी इसकी बिल्ड क्वालिटी। अब बात करते हैं इसकी स्पेसिफिकेशन की। स्पेसिफिकेशन के अंदर अगर हम बात करें तो ये इसका मॉडल आ जाता है, देखिए mini magic spring R. Power supply जो है इसकी 230 वोट की है, 50 हर्ट्ज़ पे ये चलता है। कूलिंग कैपेसिटी जो है इसकी 2.5 लीटर पर आवर होती है, 2.5 लीटर मतलब एक घंटे में ठंडा कर देता है। और जो इसकी हीट कैपेसिटी है वो 5 लीटर एक घंटे में अंदर ये कर देता है। पावर इनपुट जो आता है इसका जब ये हीटिंग के टाइम करता है वो 500 वाट का है, और जब ये आपका ठंडा करता है कूलिंग मोड पे होता है उस टाइम इसका पावर इनपुट हो जाता है 105 वाट। करंट जो इसको नॉर्मली चलने के लिए चाहिए होता है वो है 0.78 एम्पियर, और केबल स्टोरेज कैपेसिटी जो है इसकी वो 15 लीटर की है। रेफ्रिजरेटर ये आपका जिसके अंदर गैस भरी होती है रेफ्रिजरेंट, वो आर एक सौ चौंतीस वाला होता है, जो कि 45 ग्राम इसके अंदर आती है। तो ये इसका सर्किट वगैरह हो गया। तो ये थी इसकी कंप्लीट स्पेसिफिकेशन। बात करें इसको यूज़ करने की अब, तो सामने की तरफ जैसा कि आप देख रहे हैं तीन ऑप्शन मिल रहे हैं, हॉट, नॉर्मल और कोल्ड। जैसे कि आपने सबसे पहला जो फीचर है होल्ड, सॉरी हॉट, अगर आप हॉट पानी निकालना चाहते हैं तो उसके लिए आपने यहाँ से ये प्रेस करना है। ये अभी प्रेस नहीं हो रहा क्योंकि इसके अंदर एक चाइल्ड लॉक दे रखा है। ये देखिए नीचे की तरफ यहाँ पे इसको पहले आपको ऐसे प्रेस करना होता है और उसके बाद यही प्रेस हो जाता है। ये देखिए अब ये प्रेस हो रहा है। नीचे आपने यहाँ पे गिलास लगाना है और उसको भर लेना है। तो ये था इसका हॉट वाला मोड यूज़ करने के लिए। सेकंड है इसका नॉर्मल मोड, ये आपका नॉर्मली काम करता है, यहाँ पे आपने दबाना है। तीसरा इसका कोल्ड मोड, ये भी आपका नॉर्मली है, जस्ट ऐसे प्रेस करना है और आपका पानी नीचे आ जाता है। यहाँ पे छोटा सा एक वाटर कलेक्टर भी दिया हुआ है जिसको आप आसानी से निकाल के, जैसे ये खुल जाता है पूरा का पूरा, और आप इसको दिखा देते हैं ऐसे खोल के आप इसकी यहाँ से ये जो ट्रे है इसकी कलेक्टर ट्रे, ये भी निकल जाती है और इसको आप ऐसे ड्रेन कर सकते हो। तो इस कुछ इस तरह की ये इसके अंदर आपको ट्रे मिल जाती है। नीचे की तरफ आपको इसके अंदर एक छोटा सा गर्मियों के लिए एक छोटा सा रेफ्रिजरेटर मिल जाता है जिसको मैं आपको दिखाना चाहूँगा। इसकी डोर की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है। जो हीट सॉरी कूलिंग कटर के लिए लगा हुआ है यहाँ पे देखिए गैस कटर, ये भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। और यहाँ पे आपको ये इसके अंदर स्पेस मिल जाता है। अगर आप कोई बड़ी बॉटल रखना चाहते हो तो इसको निकाल के आप बड़ी बॉटल भी बड़े आराम से रख सकते हो। और इसको भी आप अप एंड डाउन यहाँ पे कर सकते हो अगर आपको छोटा बड़ा करना हो। छोटे छोटे पार्ट्स जो हैं बोतलें हैं वो काफ़ी ज़्यादा इसके अंदर आ जाएंगी। बैक साइड से हम बात करें तो इसके दो स्विचेस आपको इसके अंदर मिल जाते हैं। एक आपको ब्लैक स्विच जो इसको ऑन करने के लिए होता है, यहाँ पे आपका कोल्ड वाटर आपको मिलेगा। दूसरा रेड स्विच, इसको अगर आप ऑन करते हो तभी आपका जो हीटर है वो ऑन होगा, तभी आपको इसके अंदर गर्म पानी आप इसमें निकाल सकते हो। ऊपर की तरफ यहाँ पे आपने जो इसकी बॉटल होती है Water dispenser के लिए, वो यहाँ पर उल्टी करके रखनी होती है, जिससे फिर आप इसको बड़ी आसानी से कहीं भी यूज़ कर सकते हो। ये बेसिकली एक पोर्टेबल Water dispenser होता है जिसके अंदर आपको हॉट, नॉर्मल और कोल्ड तीनों तरह का पानी आपको इसके अंदर मिल जाता है। तो कैसा लगा आपको ये voltas कंपनी का Water dispenser जिसके अंदर आपको तीनों तरह का पानी मिलता है, हॉट, नॉर्मल और कोल्ड वाटर, और साथ ही आपको एक छोटा सा मिनी फ्रिज। कहीं ऐसी ही नई नई वीडियोस को देखने के लिए चैनल को दोबारा आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं आपसे किसी और प्रोडक्ट की नई वीडियो के साथ। Okay, tata, bye bye.